नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, ईडी के अधिकारी arvind kejriwal के घर पे पहुंच चुकी है। सबसे पहले आपको सीधी तस्वीरें दिखा रहे हैं, देखिए ये केजरीवाल के आवास की बाहर की तस्वीरें हैं। सीधा शीश महल में ईडी के अधिकारी पहुंच चुके हैं और ये बात बताई जा रही है, खबर सामने आ रही है कि ईडी के अधिकारी आज ही arvind kejriwal को गिरफ्तार कर लेंगे। फिलहाल ईडी के अधिकारी केजरीवाल के घर के अंदर है, बातचीत चल रही है। क्या कुछ बड़ी खबर केजरीवाल के घर से सामने आ रही है, बताएंगे आपको। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. आज ही हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा, सीधे ईडी के अधिकारी केजरीवाल के आवास में पहुंच चुके हैं। क्या कुछ चल रहा है अंदर?
देखिए, केजरीवाल के घर के चारों तरफ उस पूरे रोड के ऊपर दिल्ली पुलिस के जमावड़ा है, किले के रूप में इसको कन्वर्ट कर दिया गया है। ऐसा लग रहा है कि केजरीवाल की आज ही गिरफ्तारी हो जाएगी, ये बिल्कुल साफ-साफ अंदेशा नजर आ रहा है। क्योंकि आप देखिए कि जब ईडी के अधिकारी वहां पहुंचते हैं और काफी संख्या में वहां पे पहुंचे डीसीपी रैंक के अधिकारी इस वक्त शीश महल के अंदर हैं। अब जब यहाँ पे टीम पहुंची तो जो इनका रिसेप्शन है गेट के ऊपर, तो जो ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये ब्लू शर्ट के अंदर ये जो सफारी सूट पहन करके बैठे हुए हैं, ये सारे लोग वहां पे रोक रहे थे ईडी के अधिकारियों को कि भाई क्या है, कागज दिखाइए, ये कीजिए, वो कीजिए। लेकिन फिर अंततोगत्वा टीम अंदर घुसी है और अब खबर ये आ रही है कि शीश महल की रेड हो रही है, वहां पे छापेमारी चल रही है, वहां पे सर्च किया जा रहा है। और इसका मतलब ये है कि हाई कोर्ट का ये जो झटका लगा है, इसलिए भी ईडी हरकत में जल्दी जल्दी आई, क्योंकि हो सकता है कि वो सुप्रीम कोर्ट चले गए होते।
लेकिन जो अभी समय है, इस समय पे कई तरह के सवाल खड़े होंगे, क्योंकि हमेशा कई बार ईडी के अधिकारी किसी भी नेता के घर पहुंचते हैं, या तो वो सुबह सुबह का वक्त होता है या जाते हैं पूछताछ करते हैं, शाम तक अगर गिरफ्तारी की खबर आती है तो गिरफ्तारी हो जाती है, नहीं तो ईडी के अधिकारी वापस आ जाते हैं। सात बजे के बाद ईडी के अधिकारी का केजरीवाल के घर पे पहुंचना, इस तरह से रेड करना, क्या मैसेज देता है? क्या हाईकोर्ट ने आदेश दे दिया कि गिरफ्तार कर लो?
देखिए, बिल्कुल मैसेज बिल्कुल साफ है, क्योंकि ये कानून के साथ आंख मिचौली करते चले आ रहे हैं। हर दिन कोई ना कोई नया बहाना लेकर के वो चले आ रहे हैं। ईडी मजाक का पात्र नहीं बनना चाहती, इसलिए ये कार्रवाई की गई है। और रही बात कि समय क्या है, कब गिरफ्तारी होगी, ये छूट सिर्फ और सिर्फ महिला आरोपियों के लिए है कि सनसेट के बाद आप किसी महिला को गिरफ्तार नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है कि मेल आरोपी अगर है तो उसके लिए आपको जो है ये कानून जो है ये करना पड़ेगा। तो ये ईडी के अधिकारी अंदर गए, साफ साफ आ रहा है ईडी कैरीज आउट, वो सर्च ऑपरेशन अंदर चल रहा है। और केजरीवाल का ये जो शीश महल है उसके अंदर की तस्वीरें तो शायद ही आ पाए, लेकिन जहां ये कैमरे वालों को घुसने नहीं दे रहा था, जहां ये तमाम तरीके से आप देखिए, मैं तो डिवाइन जस्टिस में बिलीव करता हूं, इस शीश महल के चक्कर में टाइम्स now की एक रिपोर्टर को, यंग रिपोर्टर को, जो बेटी की उम्र की होगी, उसको तुमने किस तरीके से जलील किया, उसका ये असर है कि टीवी।
चलिए, सबसे बड़ा सवाल तो अब यही खड़ा हो रहा है कि ईडी के अधिकारी केजरीवाल के घर के अंदर पहुंच चुके हैं, रेड जो है वो की जा रही है, लेकिन सर सवाल अब यह है कि क्या वाकई में आज ईडी केजरीवाल को अरेस्ट कर लेगी?
देखिए, मुझे लग रहा है कि चांसेस नब्बे फीसदी यही है कि ईडी आज केजरीवाल को गिरफ्तार कर लेगी। ये अगर गिरफ्तार करना नहीं होता तो वो कल भी आ सकते थे। अभी इसलिए वो गए हैं क्योंकि ये जो दिल्ली हाईकोर्ट की तरफ से जो फैसला आया, इमीडिएटली मूव करने का मतलब यही है कि आप केजरीवाल को वक्त नहीं देना चाहते कि वो सुप्रीम कोर्ट जाए और सुप्रीम कोर्ट के ऊपर फिर वही तारीख, वही सुनवाई, फिर वही नोटिस, इस प्रक्रिया को कट शॉर्ट करने के लिए कि आपने जो है ये पूरी की पूरी ये बड़ी टीम जो बताया जा रहा है।
लेकिन जो सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं, जैसा कि आपने बताया कि पूरे शीश महल को की किलेबंदी कर दी गई है, चारों तरफ से जो सुरक्षा की एजेंसियां हैं पुख्ता सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए, तो ईडी ने पूरी तैयारी की, तैयारी के बाद यहाँ पे रेड डाला गया।
देखिए, एक इसको कह सकते हैं कि ये ऑपरेशन किस्म का है, क्योंकि आप देखिए कि केजरीवाल के चट्टे बट्टे ये पिछले चार पांच दिनों से धमकियां दे रहे थे कि केजरीवाल के घर छापा पड़ा तो पूरी दिल्ली जो है वो खड़ी हो जाएगी, अगर उसको गिरफ्तार किया तो अच्छा नहीं होगा, पूरी दिल्ली जो है हम बिल्कुल रोक देंगे, तरह तरह की चीजें बयान आ रहे थे।
जी बिल्कुल,
लेकिन सर्च वारंट के साथ जो है वो अचानक पहुंचती है ईडी की टीम।
कहीं ये अरेस्ट वारंट तो नहीं है?
देखिए, मुझे लग रहा है कि आज जो है वो अरेस्ट का ही सिस्टम लग रहा है, क्योंकि जो तस्वीरें आ रही है वहां से, जो जानकारी मिल रही है वहां से, वो यही जानकारी मिल रही है कि करीब दो दर्जन ईडी अधिकारी शीश महल के अंदर घुसे हैं।
<laughs>
हो सकता है कि रात भर सर्च ऑपरेशन चले और कल सवेरे इनको गिरफ्तार किया जाए, लेकिन जो कुछ भी होगा ये मुझे लग रहा है कि बहुत बड़ा स्टेप ईडी ने केजरीवाल के लिए उठाया है, क्योंकि इस केस में देखिए बात समझिए, इस केस में ईडी ने सुप्रीम कोर्ट को यह आश्वासन दिया है कि छह महीने के अंदर हम ये सारा कुछ कर लेंगे। ये तब जब मनीष सिसोदिया के बेल पिटीशन की सुनवाई हो रही थी। अब यहां पे चूंकि इनको फास्ट काम करना है तो ये सारी चीजें जो है वो चल रही है। मुझे लग रहा है कि आज जो है,
चलिए बड़ी खबर ये आई कि सर्च वारंट लेकर ईडी की टीम जो है वो केजरीवाल के घर पे पहुंची है। मतलब रात भर भी रेड चल सकती है, कुछ घंटे भी चल सकती है।
पूरे आप ये समझिए, सर्च वारंट का मतलब है कि पूरे शीश महल के चप्पे चप्पे को जो है खंगाला जाएगा। खैर ये किस्मत वाले ही ईडी के अधिकारी जो साढ़े चार लाख रुपए का कमोड भी देख पाएंगे, वो नौ लाख रुपए का पर्दा भी देख पाएंगे, वो डाइनिंग टेबल करोड़ों रुपए का, वो वियतनाम से आया हुआ जो फर्श जो संगमरमर है, जो ताजमहल के संगमरमर से भी सुपीरियर है, वो सारी चीज़ों को वो देख पाएंगे। तो मुझे लग रहा है कि केजरीवाल का ये जो है ये आखिरी,
शायद केजरीवाल ने ये तैयारी पूरी नहीं की होगी, केजरीवाल को नहीं पता होगा कि आज ही ईडी के अधिकारी पहुंच जाएंगे। लेकिन ये खबर जैसे ही आम आदमी पार्टी को लगेगी, हालांकि लग चुकी होगी, आम आदमी पार्टी की तरफ से क्या रणनीति बनाई जा सकती है, क्या बवाल काटा जाएगा, क्योंकि प्रेस कॉन्फ्रेंस तो बैक टू बैक अब किए जाएंगे।
देखिए जो हमारे पास जानकारी है कि केजरीवाल ने तमाम विधायकों और पार्षदों को ये ड्यूटी दे रखी है कि अगर इस तरह की कोई कार्रवाई होती है, शीश महल में कोई घुसने की कोशिश करता है, ईडी की टीम आती है, तो पूरा बवाल क्रिएट करना है।
जी।
अब इसके लिए केस किस तरीके से, वैसे मैं आपको बताऊं कि ये जो केजरीवाल ने इतना ज़्यादा लीगल बैटल किया और कहीं से भी किसी को कोई राहत नहीं मिली है, तो आम पब्लिक का केजरीवाल के ऊपर कोई सिंपैथी नहीं है, लेकिन कार्यकर्ताओं की संख्या इसके पास तो है। आप ये समझिए पाँच हजार छः हजार लोग भी अगर इकट्ठा हो जाते हैं तो वो बवाल काट सकते हैं। लेकिन अभी जो बड़ी खबर यही है कि सर्च ऑपरेशन चल रहा है, शीश महल के अंदर ईडी की टीम पहुंची हुई है। अब ये कब तक ये सर्च चलता रहेगा?
सर्च वारंट है, मतलब ये समझा जाए कि केजरीवाल से कोई पूछताछ नहीं होगी।
अभी सर्च, जब सर्च वारंट लेकर के पहुंचती है कोई टीम, चाहे सीबीआई और ईडी की, तो सारे घर वालों का फोन उनको एक कमरे में बिठा दिया जाता है और सारे जगह हर कमरे में जा जाकर वो फिर सर्च ऑपरेशन करती है और क्या-क्या मिला क्या-क्या नहीं मिला उसकी पूरी लिस्ट तैयार होती है और उसके बाद जाकर के वो रिपोर्ट देती है। अब इसके बाद ये सारा काम होगा। अब पता नहीं कितना टाइम लगे। अगर कुछ देर में ये दिखाई दे कि कुछ खाने पीने का सामान भी अंदर जा रहा है, तब आप ये समझ लीजिए कि रात भर ही ऑपरेशन चलेगा। नहीं तो
कहीं नोटों का पहाड़ ना निकल जाए।
देखिए कुछ भी निकल सकता है। हालांकि केजरीवाल इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के अधिकारी रह चुके हैं, उनको मालूम है कि भाई कि कैश जो है घर के अंदर रखना जो है कितना खतरनाक हो सकता है। तो मुझे लग रहा है कि अभी वेट एंड वॉच का सिचुएशन है।
एक खबर जो अभी तक सामने नहीं आई है, क्या कयास लगाया जा सकता है, केजरीवाल कहाँ है? क्योंकि पिछले दो तीन दिनों से केजरीवाल को लेकर कोई खबर ही नहीं थी। क्या अभी केजरीवाल शीश महल के अंदर ही मौजूद होंगे?
के, केजरीवाल शीश महल के अंदर ही हैं, वो वहां से ही ऑपरेट करते हैं, वो कहीं ऑफिस वगैरह नहीं जाते। ये जो सेक्रेटेरिएट में जो उनका चैम्बर है वहाँ पे वो बिल्कुल नहीं जाते। उनका जो कैंप ऑफिस है जो घर के बगल में, वो वहीं रहते हैं। केजरीवाल शीश महल के अंदर हैं, ईडी के अधिकारी शीश महल के अंदर हैं। सर्च ऑपरेशन चल रहा है। सर्च ऑपरेशन कितने देर तक चलेगा इसकी जानकारी कुछ दिनों कुछ देर बाद आएगी, लेकिन एक बड़ा ऑपरेशन, एक बड़ा एक्शन केजरीवाल के लिए बहुत बड़ी मुसीबत है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद अपडेट के लिए। तो सीधी तस्वीरें दिखा रहे हैं आपको। देखिए, ये केजरीवाल के घर के बाहर की तस्वीरें हैं जहां ईडी के अधिकारी अचानक से पहुंच गए। हालांकि आज सुबह ही हाईकोर्ट से केजरीवाल को बड़ा झटका लगा था। हाईकोर्ट ने यह भी ईडी के अधिकारी से पूछा था कि क्यों केजरीवाल की गिरफ्तारी अब तक नहीं हुई। गिरफ्तारी से राहत भी केजरीवाल को नहीं मिली, लेकिन सर्च ऑपरेशन जो है अब ईडी के अधिकारी की तरफ से केजरीवाल की शीश महल की की जा रही है, यानी कि केजरीवाल के घर में ईडी का छापा पड़ ही गया है। अब देखना होगा कि ये ऑपरेशन कितने घंटों तक चलता है, क्या कुछ ईडी के अधिकारी करते हैं, केजरीवाल की गिरफ्तारी होती है या फिर सर्च ऑपरेशन के बाद कल फिर कोई बड़ा डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। लेकिन एक बात तो तय है, अरविंद केजरीवाल अब शराब घोटाले में चारों तरफ से घिर गए हैं। केजरीवाल का बचना मुश्किल है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.